PVR ने अपने रीसेंट हाई से अराउंड 31 डेज में फॉल किया और हमें यहाँ पे ए लेबल किया है। इस 31 डेज के बाद प्राइस में फिर से एक अपसाइड आया जिसे हम बी लेबल कर चुके हैं। अब अगर ध्यान से देखिए, ये अप मूव 36 दिन में आया है और प्रीवियस फॉल 31 डेज में आया था, which means ये जो अपराइज है ये करेक्टिव अपराइज है और इसमें ज्यादा टाइम लगा है और इस अप मूव ने अपना प्रीवियस स्विंग हाई भी क्लियर नहीं किया। इसीलिए ये एक्सपेक्टेशंस बनती है कि यहाँ पे एक और फॉल आ सकता था और ये फॉल अब इसमें आ, आ चुका है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं फिर से एक फ्रेश लो टैग किया है और यही व्यू हमने लास्ट टाइम शेयर किया था। आज हम PVR की इस वीडियो में वेव एनालिसिस, टाइम एनालिसिस, उसके इंपॉर्टेंट सप्लाई और डिमांड की बात करेंगे और आपके साथ ये सारे लेवल्स शेयर करेंगे। पहले हम डिस्कस करते हैं इस वीडियो में आपके साथ क्या-क्या डिस्कस करेंगे। हम अपनी लास्ट अपडेट शेयर करेंगे, उसके बाद आपको बताएंगे कि ये स्टॉक फॉल क्यों कर रहा है, फिर हम बात करेंगे इसकी वेव एनालिसिस इसकी क्या कह रही है, आपको इंपॉर्टेंट डिमांड एंड सप्लाई के लेवल शेयर करेंगे और एक फ्रेश व्यू आपके साथ शेयर करेंगे। यहाँ पे एनालिसिस आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको बता देता हूं, अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है, वीडियो में आप नया कुछ सीख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करते रहे। यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट एनालिसिस हमने जो एक महीने पहले की थी, यहाँ पे आपको हमने बताया है कि प्राइस अराउंड 1740 पे था, ये बी वेव चल रही थी और हमने आपको बोला था यहाँ पे कभी भी इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन अगर हुआ तो एक अच्छा फॉल आ, आ सकता है। और यहाँ पे अगर आप देखें इसके बाद ये है वो स्क्रीन और ये फ्रेश जो अभी फ्रेश प्राइस है, आप देख सकते हैं प्राइस अराउंड 1549 का हो चुका है। और यहाँ पे उसी तरह से जिस तरह से हमने यहाँ बताया था उसी टाइप का एक इम्पल्स करेक्शन इम्पल्स का पैटर्न बना है, ये इम्पल्स करेक्शन इम्पल्स का पैटर्न बना है और यहाँ पे एक अच्छा फॉल आया है। इसी को आगे बढ़ाते हुए आपके साथ अब एक फ्रेश व्यू स्टार्ट करते हैं इस स्टॉक का। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक वीकली बेसिस यहाँ पे एक एबीसी पैटर्न बन रहा है और इसको अगर हम और डिवाइड करें तो हमें दिखता है कि जो ये बी से सी की वेव है ये इंटरनली भी एक वेव में डिवाइडेड है जिसे हम एबीसी लेबल कर रहे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको दिखता है एक बड़ी वेव एक छोटी वेव में डिवाइड होती है, मतलब प्राइस एक्शन मल्टीपल डिग्रीज में अगर आप डिवाइड करें तो आपके लिए और मूव को पहचानना आसान हो जाता है। वैसे ही हमने इस प्राइस एक्शन को, इस फॉल को डिवाइड कर दिया। अब इसको हम फर्दर डिवाइड करते हैं। जैसे अगर आप देखिए यहाँ से ए बी सी में आया है, अब ये बी से सी के मूव को हम और डिवाइड करेंगे और छोटे टाइम फ्रेम में जाएंगे और उसको आपको डिवाइड करके बताते हैं।
अब यहाँ पे अगर आप इस बी से सी के मूव को डिवाइड करें, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास इंपॉर्टेंट लेवल्स जो आ जाते हैं, ये है 1722 का, ये एक स्विंग हाई है। अगर आप अर्ली चार्ट देखेंगे, ये जब तक ये क्रॉस नहीं होता स्टॉक एक अप ट्रेंड में नहीं आएगा ऑन अर्ली बेसिस। अब यहाँ पे पॉसिबिलिटीज क्या है? एक पॉसिबिलिटी है जो मैंने यहाँ पे आपको एक बताया है कि यहाँ पे ये स्विंग हाई क्रॉस नहीं होगा, यहाँ पे आपको कुछ अपमूव मिलेगा जो शॉर्ट टर्म करेक्टिव स्ट्रक्चर होगा, और उसके बाद एक फिर से ये जो लो है ये एक टैग हो जाएगा, और इस केस में क्या आपका स्विंग हाई फिर से चेंज होके यहाँ 1722 से ये लेवल हो जाएगा, जो लेवल अभी हमें नहीं पता, और फिर उसके ऊपर जब प्राइस निकल जाएगी तो ये एक अप ट्रेंड में आ जाएगा जब हम इसमें पोजीशंस बना पाएंगे। ये एक सिनेरियो है। जो दूसरा सिनेरियो है वो भी आप आपके सामने रख देते हैं। इस केस में आपको डायरेक्टली यहाँ पे जो 1722 है ये लेवल ब्रेक होता हुआ दिखाई देगा, और अगर ये होता है तो ये एक ज्यादा बुलिश सिनेरियो होगा, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्टली प्राइस काफी बुलिश ट्रेंड में होके इस स्विंग हाई को निकाल लेगी, और इसी के बाद जो भी डिप्स आपको मिलेगी वो आपको बाय ऑन डिप्स होगी अगर आपको करेक्टेड डिप्स मिली, और यहाँ से फिर हम फ्रेशली और इसमें प्लान कर पाएंगे स्विंग ट्रेड। तो ये एक बेटर व्यू है अगर ये होगा। अगर ये नहीं होता और दूसरा केस है तो हमें और वेट करना होगा, बट दोनों ही केसेस में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको वेट एंड वॉच ही करना है, क्योंकि अगर आप एक स्विंग ट्रेडर है तो आपको ट्रेंड आपकी डायरेक्शन में चाहिए। अगर आप इंट्राडे ट्रेडर है तो डेफिनेटली या कल अगले कुछ दिनों तक आप इसमें बुलिश एंट्रीज ले सकते हैं, क्योंकि जो ये करेक्शन है वो ओवर दिख, दिख रही है। यहाँ पे या तो करेक्टिव स्ट्रक्चर बनेगा या एक बड़ा इंपल्सिव मूव मिलेगा, बट दोनों जगह एक अनसर्टेनिटी है। तो एज ए स्विंग ट्रेडर हमें इस अनसर्टेनिटी को रिड्यूस करना है ताकि हम बेटर व्यू इसमें शेयर कर सकें। अब यहाँ पे हो गई ये वेव एनालिसिस क्या कह रही है। अब एक बार हम इसके डिमांड और सप्लाई पे भी ध्यान दे देते हैं। अब जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं जो ये लेवल है ये वीकली डिमांड जोन में प्राइस आ चुकी है। ये डिमांड जोन क्यों है, यहाँ से आप देख सकते हैं बैक टू बैक एक अच्छा मूव आया है। अगर ये लेवल ब्रेक भी हो जाता है तो इसके नीचे भी एक स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन है। और अगर आप सप्लाई की बात करें तो वो ये जोन है जो अगर आप इसका हाई देखें तो अराउंड 1722 जो हमने आपको स्विंग हाई बताया ये वही जोन है। तो यहाँ से दो तरह के पार्टिसिपेंट्स होते हैं शेयर मार्केट में। एक होता है जो रिटेल ट्रेडर्स होते हैं, एक होते हैं इंस्टीट्यूशंस। तो इंस्टीट्यूशंस को पता है यहाँ पे क्या होने वाला है, बट जो रिटेलर्स है उनको यहाँ पे उनको बोलते हैं हम रिएक्शन, जो रिएक्शन आई उसके हिसाब से उनको ट्रेड करना है। अगर यहाँ से एक मूव आती है और वो करेक्टिव इन नेचर है, वो इस सप्लाई में आएगी और फिर से प्राइस आप देख सकते हैं फिर से एक लो बनाएगी।
अब जैसे हमने आपके साथ दो व्यू शेयर किए थे, जिसमें फर्स्ट व्यू था कि ये, जिसमें ये स्विंग ब्रेक हो जाता है तो वो होता है तो आपका एक सप्लाई टेकन आउट हो जाएगा, वही हमें चाहिए, क्योंकि जब तक ये सप्लाई टेकन आउट नहीं होता तो ये इस प्राइस को ऊपर जाने नहीं देगी। अगर यहाँ पे ऊपर जाती भी है तो यहाँ से इस स्ट्रॉन्ग सप्लाई से रिजेक्शन ले सकती है। तो अनलेस एंड अनटिल ये सप्लाई अपसाइड में क्लियर नहीं होता तो यहाँ पे एक फॉल का हमेशा चांस बना रहेगा, अनलेस एंड अनटिल वो इतना स्ट्रॉन्ग मूव है इस सप्लाई को ब्रेक कर देता है और फिर आप फिर डिप्स में इसको बाय कर सकते हैं। I hope ये पॉइंट आपको समझ आ रहा है, वीडियो में आपको कोई नई इंफॉर्मेशन मिली है। वीडियो को लाइक करते रहे, चैनल को सब्सक्राइब करें, कोई डाउट है उसे कमेंट डाल सकते हैं। Thank you and have a nice day.